दोस्तों, मिसाइलों के क्षेत्र में भारत के DRDO ने इतना काम किया है कि मैंने इसी वजह से एक नाम दिया था भारत को, मिसाइल प्रधान भारत, जो आप सभी लोगों को बहुत पसंद आया था। अब आप देखिए ना, पृथ्वी मिसाइल से लेकर भारत के पास आज की नेक्स्ट जनरेशन वाली अग्नि प्राइम मिसाइल तक मौजूद है। बात करें एंटी रेडिएशन मिसाइल की, जो कि दुनिया में बहुत कम देशों के पास है, वो भी बना डाली। यहाँ तक कि ईयर टू ईयर मिसाइलें भी भारत के DRDO ने बड़ी ही सफलतापूर्वक बना डाली। लेकिन दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि एक मिसाइल भारत के DRDO को बहुत परेशान कर रही है और काफ़ी समय से कर रही है, जिस वजह से भारत के DRDO का नाम भी ख़राब हो रहा है। और वो मिसाइल कोई और नहीं बल्कि भारत की ITCM है, indigenous cruise missile Nirbhay missile. आप सब जानते होंगे कि इसके मल्टीपल test फेल हो चुके हैं, कभी ना कभी कोई ना कोई परेशानी इसके अंदर आ ही जाती है। यानी आप ये मान लीजिए कि अल्टरनेटिव चलता है इसका test, एक test पास होगा तो फिर दूसरा test फेल होगा। ये अभी तक सिलसिला चलते आ रहा है। ऐसी परिस्थिति में दोस्तों काफ़ी हद तक हम लोग डिस्टर्ब हो चुके हैं, क्योंकि भारत के पास अपनी खुद की इंडिजिनस टेक्नोलॉजी वाली फ़िलहाल कोई क्रूज़ मिसाइल है ही नहीं, क्योंकि जितना हमने इसका लिमिटेड प्रोडक्शन किया भी था उसमें हमने रशियन इंजन का इस्तेमाल किया था। कुल मिलाकर भारत की तरफ से टोटली इंडिजिनस मिसाइल जो क्रूज़ मिसाइल होगी वो अभी तक हमारे पास मौजूद नहीं है, और ये कहीं ना कहीं अच्छी बात बिल्कुल भी नहीं है। अब दोस्तों इसी परिस्थिति में कुछ प्राइवेट प्लेयर्स सामने निकल कर आए हैं और कुछ मिसाइल के ऑफर दिए जा रहे हैं। एक्चुअली कई सारी मिसाइलों के ऊपर काम किया जा रहा है प्राइवेट सेक्टर के द्वारा, और वो लोग चाहते हैं कि एक लॉन्ग रेंज में क्रूज़ मिसाइल बनाई जाए। फॉर एग्जांपल दोस्तों कल्याणी ग्रुप की अगर बात करें तो कल्याणी ग्रुप एक जेट इंजन के ऊपर काम कर रहा है जिसका थ्रस्ट होने वाला है 1.5 के एन। अगर मान लीजिए दोस्तों कि ये इंजन डेवलप हो जाता है तो ऑलरेडी एक टर्बोफैन इंजन DRDO ने भी डेवलप किया है माणिक, तो ऐसी परिस्थिति में ये दो इंजन हमारे पास अवेलेबल होंगे, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा बनती है कि हमारा काम अच्छा हो जाएगा। ये नहीं तो ये सही, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर कल्याणी ग्रुप की भी एक अच्छी पहल है। I hope कि जल्दी ही वो लोग अपना जेट इंजन डेवलप कर ले। इसी के साथ साथ दोस्तों भारत डायनामिक लिमिटेड और जीएसआर डायनामिक लिमिटेड के द्वारा कुछ क्रूज मिसाइल के डिज़ाइन फाइनलाइज किए गए हैं। एक्चुअली इन्होंने कोलेबरेट करके तीन मिसाइलों की डिज़ाइन तैयार किए हैं, जो कि हमारे सरकार और डिफेंस मिनिस्ट्री के सामने रखे भी हैं। इनमें से दोस्तों एक मिसाइल का नाम है वेल। ये एक long range cruise missile है जिसकी रेंज बताई जा रही है 300 किलोमीटर के आसपास। इसी के साथ साथ एक और मिसाइल जो डिज़ाइन की है उसका नाम बताया जा रहा है खगनग, जिसकी रेंज होने वाली है 180 किलोमीटर के आसपास। ये भी ऑब्वियसली क्रूज मिसाइल है। इसी के साथ साथ जो तीसरी मिसाइल है वो वगनक नाम से है, जिसकी रेंज बताई जा रही है 150 किलोमीटर। यानी इस तरह की तीन क्रूज मिसाइल इन लोगों ने डिज़ाइन तैयार किया है। ऐसी परिस्थिति में अगर ये लोग सफल हो जाते हैं अपनी क्रूज मिसाइल डेवलप करने के मामले में तो काफ़ी अच्छा हो जाएगा भारत के हिसाब से। इस तरह के प्राइवेट सेक्टर्स जब हमारे जब हमारे डिफेंस सेक्टर में कदम रखेंगे तो ये भारत के लिए बहुत हितकारी साबित होगा। अब दोस्तों यहाँ पर ज़रूरत है कि हमारी सरकार इनके लिए कोई अच्छा बेहतरीन कदम उठाए, यानी इन्हें फंडिंग करे, इन्हें सारी सुविधाएं मुहैया करवाए, इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर ज़रूरत है तो वो प्रोवाइड करवाए, ताकि दोस्तों हमारे प्राइवेट प्लेयर्स भी डिफेंस सेक्टर में आगे आने से पहले सोचे नहीं।
तो दोस्तों आपका यहाँ पर क्या मानना है, क्या हमें DRDO की ही एक परफेक्ट क्रूज मिसाइल के लिए वेट करना चाहिए या फिर प्राइवेट प्लेयर्स को भी यहाँ पर मौका देना चाहिए? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।